हेलो स्टूडेंट्स, क्लास ट्वेल्व की फिजिक्स विषय के अंतर्गत न्यूमेरिकल की सीरीज में आप लोगों को गतिमान आवेश तथा चुंबकीय क्षेत्र नामक चैप्टर के न्यूमेरिकल सॉल्व कराए जा रहे हैं, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। यहाँ पर मैंने हर वो टाइप का न्यूमेरिकल उठाया है जो कि बोर्ड एग्जाम में पूछा गया है या इसी टाइप का क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में आएगा, ये हंड्रेड परसेंट है। तो आप इन न्यूमेरिकलों को अभी से तैयार करते रहिए, जिससे बोर्ड एग्जाम में आपको कोई भी दिक्कत ना हो। ठीक, अगर रोज़ आपको क्लासें प्राप्त करनी है, सबसे पहले क्लासों का नोटिफिकेशन पाना है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए आज की क्लास को हम शुरू करते हैं। आज की क्लास का हमारा पहला प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में ये पूछा गया 2011 में 12 में, और थोड़ा सा तगड़ा प्रश्न है, इसलिए क्लास को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज की क्लास में मैंने बहुत ही तगड़े प्रश्न लिए हैं। इसमें लिखा है कि एक इलेक्ट्रॉन 10 की घात माइनस दो वेबर प्रति मीटर स्क्वायर के चुंबकीय क्षेत्र में 10 की घात सात मीटर प्रति सेकंड के वेग से वृत्ताकार मार्ग पर चल रहा है, जिसकी त्रिज्या पॉइंट छः जीरो सेंटीमीटर है। इलेक्ट्रॉन का विशिष्ट आवेश, विशिष्ट आवेश ब्रैकेट में दिया गया है ई अपान में एम का मान ज्ञात कीजिए। ठीक, तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करें तो यहाँ पर दिया क्या किया गया है। यहाँ पर दिया गया है कि जो इलेक्ट्रॉन है, ठीक, इलेक्ट्रॉन का जो चुंबकीय क्षेत्र बी दिया गया है, बी बराबर आपको दिया गया दस की घात माइनस दो वेबर प्रति मीटर स्क्वायर। क्या दिया गया? वेबर प्रति मीटर स्क्वायर ये दिया गया है। चुंबकीय क्षेत्र में दस की घात सात मीटर प्रति सेकंड के वेग से v बराबर कितना दिया गया? दस की घात सात मीटर प्रति सेकंड के वेग से वृत्ताकार मार्ग पर चल रहा है, जिसकी जो त्रिज्या है यानी आर का मान दिया गया है वो पॉइंट छः जीरो सेंटीमीटर दिया गया है। इसको लिखेंगे पॉइंट छः जीरो एक सेंटीमीटर बराबर दस की घात माइनस का दो मीटर। ठीक, इसको मैंने चेंज कर लिया। उसके बाद आगे यहाँ पर बोला जा रहा है कि आप ई अपान एम का मान ज्ञात कीजिए, यानी विशिष्ट क्या बोला गया, विशिष्ट प्रतिरोध नहीं, विशिष्ट आवेश ई अपान एम का मान ज्ञात कीजिए। अब बताइए, आप सभी लोग जानते हो, आप क्या जानते हो, वी नो दैट, मैंने आपको बताया था, वी नो दैट मैंने आपको बताया था कि आर बराबर आपका होता है एम वी अपान में क्यू बी, जहाँ क्यू क्या होता है, आवेश होता है। क्योंकि यहाँ पर आवेशित कण इलेक्ट्रॉन है और इलेक्ट्रॉन का जो चार्ज होता है उसको हम ई से लिखते हैं, तो यहाँ पर मैंने ई से लिख दिया क्योंकि हमें ई अपान एम का मान निकालना है। अब मैं क्या करूँगा, देखिए ई को इधर लेकर आऊँगा तो ये ई इधर आ गया, ठीक, और यहाँ पर एम ऊपर से आ जाएगा नीचे, ठीक है ना, और उधर बचा वी और बटे में बी बचा, ये आर इधर अंश में था, ये आ जाएगा हर में। अंश वाली चीज़ हर में आती है, हर वाली चीज़ अंश में जाती है, ठीक है ना, ये आप सभी को पता है। तो यहाँ पर ये जो अंश में था ये हर में आ गया और यहाँ पर जो ई था ये हर में था, ये अंश में चला गया। बस मैंने इसको थोड़ा ऐसे बना लिया है इस सूत्र को। अब हमें ई अपान एम का अगर मान ज्ञात करना है तो हम क्या करेंगे, वी, वी की बात करें तो 10 का घात सात दिया गया है मान, और बी चुंबकीय क्षेत्र जिसका मान 10 की घात माइनस दो दिया गया है। और बात करें स्मॉल आर का मान आपको कितना दिया गया है, स्मॉल आर का मान दिया गया है पॉइंट सिक्स जीरो गुणे दस की घात कितना दिया गया है, माइनस का टू, ठीक है ना। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, ई अपान एम का मान आपको मिल जाएगा। चलिए सॉल्व करते हैं। देखिए ये आपका हो जाएगा ई अपान में एम इक्वल टू, आप देखिए यहाँ पर दस की घात माइनस दो, दस की घात माइनस दो, दस की घात माइनस चार, ये ऊपर जाएगा तो ऊपर दस की घात सात पहले से ही है और दस की घात माइनस चार ऊपर जाएगा, दस की घात प्लस चार, नीचे आपका बचेगा पॉइंट सिक्स जीरो। पॉइंट के बाद जीरो का वैसे कोई मतलब नहीं होता है, तो ई अपान एम बराबर इसको लिख सकते हो एक बटे पॉइंट सिक्स भी लिख सकते हो, और ये पॉइंट हटाओगे तो यहाँ जीरो बढ़ जाएगा, और गुणे दस की घात सात और चार कितना हो जाएगा ग्यारह। अब इसको कैंसिल करोगे दो तीन छः और दो पंची दस हो जाएगा, यानी ई अपान एम बराबर आ गया पाँच बटे तीन। पाँच बटे तीन का मतलब तीन को जब पाँच से भाग करोगे तीन एक कम तीन हो जाएगा, दो बचेगा पॉइंट लगाओगे बीस हो जाएगा, तीन छंग अट्ठारह हो जाएगा, तो एक दशमलव छः छः आएगा गुणे दस की घात ग्यारह। या इसको आप लिखना चाहो तो ऐसे लिख सकते हो ई अपान में एम की वैल्यू एक दशमलव छः सात गुणे दस की घात ग्यारह। कोई संख्या दशमलव के बाद अगर एक संख्या के बाद पाँच से बड़ी होती है तो उसमें क्या करते हैं, एक जोड़ देते हैं, ठीक है ना। तो छः सात गुणे दस की घात ग्यारह ई अपान एम। अच्छा, मात्रक की बात आती है तो सोचना नहीं आपको। देखिए ये आवेश है, आवेश का मात्रक क्या होता है, कूलाम, और नीचे क्या है एम, एम क्या होता है द्रव्यमान, द्रव्यमान का मात्रक क्या होता है किलोग्राम, तो कूलाम प्रति किलोग्राम इसका मात्रक होगा। मैंने कहा था न्यूमेरिकल में आपको मात्रक पर विशेष ध्यान देना है, ठीक है ना। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, बोर्ड एग्जाम में आ चुका है। अभी इस टाइप का एक न्यूमेरिकल और लेंगे। अगला न्यूमेरिकल है हमारा कि दो मीटर लंबी परिनालिका में एक हज़ार फेरे हैं, इसमें दस एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है, इसके केंद्र में उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान ज्ञात कीजिए। क्या क्या दिया गया है ये मैंने प्रणालिका वाला आपको सूत्र बताया था। देखिए ये बोर्ड एग्जाम 2015 में पूछा गया, दो मीटर लंबी प्रणालिका है, प्रणालिका की लंबाई दी गई है दो मीटर। अच्छा, लंबाई मीटर में है तो हमको बदलने की कोई ज़रूरत नहीं। आगे दिया गया एक हज़ार फेरे हैं, यानी एन का मान कितना है भाई एक हज़ार, एक हज़ार आपके फेरे दिए गए हैं, या चक्कर आप बोल सकते हो या साइकिल बोल सकते हो। इसमें दस एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है, आई बराबर आपको दिया गया है दस एम्पियर की धारा। क्या बोला जा रहा है कि प्रवाहित हो रही है। बोला जा रहा है कि इसके केंद्र पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। आप जानते हो कि चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालना, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता मैंने आपको बताया था, क्या बताया था, म्यू जीरो एन आई, यही तो मैंने सूत्र बताया था, ठीक, यही सूत्र मैंने बताया था। मैंने कहा था अगर प्रणालिका है तो ये जो एन का मान होता है वो किसके बराबर हो जाता है, मैंने कहा था कि जो ये एन का मान होता है वो आपका हो जाता है, देखिए यहाँ पर जो स्मॉल एन होता है, सॉरी मैंने कैपिटल एन बना दिया, स्मॉल एन आई होता है। अगर प्रणालिका की लंबाई जहाँ आप लिखोगे, अगर प्रणालिका की लंबाई एल दी होती है तो एन बराबर हो जाता है कैपिटल एन अपान में एल। अब चलिए ये सूत्र बन जाएगा, तो ये आपका सूत्र बन जाएगा चुंबकीय क्षेत्र बी बराबर mu zero capital N I upon में कितना हो जाएगा एल। अगर वृत्ताकार की बात की होती है टोराइड वगैरह वगैरह की, तो लंबाई परिधि के रूप में हो जाती है तो टू पाई आर लिख देते हैं, ठीक है ना।
ये बी इक्वल टू आपका हो जाता है म्यू नॉट। म्यू नॉट का मान कितना होता है, मैंने आपको बताया फोर पाई गुणे दस की घात माइनस का सेवन। एन, एन क्या होते हैं भाई, फेरे, जो कि आपको यहाँ पर एक हज़ार दिए गए हैं, और आई क्या है, धारा, धारा का मान आपको दस एम्पियर दिया गया है, बटे में एल लंबाई है, लंबाई का मान आपको कितना दिया गया, दो मीटर लिख दिया भैया मैंने। तो बी इक्वल टू चार, देखिए चार को आप दो से काटोगे तो ये दो दूनी चार हो जाएगा, दो गुणे पाई का मान बाईस बटे सात हो गया, गुणे दस की पावर देखिए माइनस सात है, एक हज़ार को लिख सकते हो दस की पावर तीन, और चूंकि यहाँ पर दस और एक है तो दस की पावर चार आप लिख सकते हो, जितने जीरो उतने दस की पावर। तो चूंकि यहाँ पर एक हज़ार में तीन जीरो और एक जीरो यहाँ मैंने चार जीरो थे तो दस की घात का चार मैंने लिख दिया। तो बी इक्वल टू बाईस दूना कितना हो जाएगा, चौवालीस, चौवालीस बटे ये कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा, ठीक है। या आप एक काम करते, इसको दो गुणे बाईस बटे सात को तीन दशमलव एक चार लिख देते और गुणे दस की घात माइनस सात और चार कितना हो जाएगा, माइनस का तीन हो जाएगा। बी बराबर दो चौके आठ, दो दूनी दो एक कम दो है ना, और दो तीन छः, छः दशमलव दो आठ गुणे दस की घात कितना हो जाएगा, माइनस का तीन। चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक सबसे बढ़िया क्या होता है भाई, टेस्ला, सबसे बढ़िया मात्रक, ठीक है। टेस्ला क्या होता है, एम के एस पद्धति का मात्रक होता है। इस तरीके से ये आपका चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान आ गया। आज की क्लास का अगला प्रश्न लिखते हैं। आज के क्लास में बहुत ही अच्छे अच्छे प्रश्न हैं, क्लास को अंत तक जरूर कीजिएगा भाई। अगला क्वेश्चन है आज की क्लास का क्वेश्चन नंबर आपका पंद्रह, बहुत ही गजब का क्वेश्चन है, आप सोच नहीं सकते हो इस क्वेश्चन में क्या क्या कर सकते हो भाई। इसका स्क्रीनशॉट आप लीजिए जल्दी से, तब हम बढ़े फिर आगे के क्वेश्चनों की ओर। इसको थोड़ा सा रफ करेंगे तभी आगे बढ़ पाएंगे भाई हम। चलिए भाई इसको पूरा रफ कर देते हैं, है ना। आज की क्लास का अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें बोला जा रहा है कि हाइड्रोजन परमाणु में, हाइड्रोजन परमाणु में इलेक्ट्रॉन पाँच गुणे दस की घात माइनस ग्यारह मीटर त्रिज्या की कक्षा में दो गुणे दस की घात छः मीटर पर सेकंड की चाल से गति कर रहा है। परमाणु का चुंबकीय आघूर्ण ज्ञात कीजिए। चुंबकीय आघूर्ण की बात करें तो एम का मान निकलना है, ठीक है ना। अब बात यहाँ पर करें, अगर बल युग्म की बात कहता है तब हम समझ जाते कि वो टाउ की बात हो रहा है। तो यहाँ पर परमाणु में इलेक्ट्रॉन पहले दिया गया है त्रिज्या, तो यहाँ पर सबसे पहले क्वेश्चन नंबर तीन होगा त्रिज्या बराबर आर, त्रिज्या को आर से लिखते हैं जो कि दिया गया है पाँच गुणे दस की घात माइनस का ग्यारह, और क्या दिया गया भाई, मीटर में दिया गया है, बदलने की कोई जरूरत नहीं। आगे बोला रहा है, बोला जा रहा है कक्षा में दो गुणे दस की घात छः मीटर पर सेकंड की चाल से, चाल को वी से लिखते हैं, वेलोसिटी इसको बोलते हैं, ये दिया गया है दो गुणे दस की घात छः मीटर प्रति सेकंड की ये चाल है भाई, ठीक है। अब बोला जा रहा है कि, कि चाल से गति कर रहा है, परमाणु का चुंबकीय आघूर्ण एम ज्ञात ज्ञात कीजिए।
अब देखिए m बराबर तो हम सभी लोगों ने पढ़ा है I इंटू में ए होता है, तो हम लिखेंगे m बराबर I into में ए। मैंने आर और वी के पदों में अभी तक नहीं पढ़ा है, लेकिन आपको यहाँ पर बनाना पड़ेगा, सूत्र को बनाना पड़ेगा। आप ये तो जानते हो ना कि क्यू बराबर क्या होता है, आई बराबर क्या होता है, क्यू अपान में टी। अभी और बताया था कि क्यू बराबर होता है एन ई अपान में टी। अब यहाँ पर चूंकि बताया गया है कि जो हाइड्रोजन परमाणु में इलेक्ट्रॉन है वो त्रिज्या की कक्षा में लिखा है दो गुणे दस की घात छः मीटर प्रति सेकंड की चाल से गति कर रहा है, परमाणु का चुंबकीय आघूर्ण ज्ञात कीजिए। जैसे एन का मान यहाँ पर नहीं दिया गया तो एन का मान एक मान लेंगे तो ई अपान टी हो जाएगा, ठीक है ना। ई क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन पर आवेश हो जाएगा। अच्छा ठीक है, इसको थोड़ा सा चेंज करते हैं तो ए बराबर हो जाएगा ई अपान में टी और गुणे में क्षेत्रफल, चूंकि वृत्ताकार मार्ग पर गति कर रहा है तो क्षेत्रफल हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, वृत्त का क्षेत्रफल होता है। अब यहाँ पर बात करें, आप ये भी जानते हो कि चाल बराबर क्या होता है, चाल बराबर होता है दूरी बटे समय। थोड़ा सा और बदलेंगे भैया ना, दूरी बटे समय। तो यहाँ से अगर हम समय निकालेंगे टी यानी समय निकालेंगे तो ये आ जाएगा दूरी और बटे में क्या हो जाएगा चाल। अब दूरी कितनी होगी, चूंकि वृत्ताकार मार्ग पर गति कर रहा है और वृत्ताकार मार्ग पर गति करेगा तो यानी वृत्त की जो परिधि होगी वही उसकी दूरी होगी। वृत्त की परिधि कितनी हो जाएगी टू पाई आर, क्योंकि त्रिज्या आर है, और चाल कितनी है वी है। तो मतलब हम समय के स्थान पर क्या लिख सकते हैं, हम इस समय के स्थान पर, सॉरी यहाँ पर ए लिख दिया है एम, हम इस समय के स्थान पर देखिए इस समय टी के स्थान पर लिख सकते हैं टू पाई आर और बटे में वी, जो बटे में वी लिखेंगे वो कहाँ जाएगा, अंश में ही जाएगा, तो ऊपर लिख दिए और गुणे में ये कर दिया भाई पाई आर स्क्वायर. मैंने देखा कि ये पाई से ये आपका पाई कैंसिल हुआ, एक आर से एक आपका आर कैंसिल हुआ, तो एम बराबर सूत्र लगा एक बटे दो, देखो बटे में दो बचा, ई बचा, वी बचा और आर बचा। अब आवेश तो इलेक्ट्रॉन पर सबको पता है, वी का मान आपको यहाँ पर दिया गया है, आर का मान यहाँ पर दिया गया है, इतना आपको समझना था। तो एम बराबर हो जाएगा एक बटे दो ई इलेक्ट्रॉन पर आवेश का मान एक दशमलव छः गुणे दस की घात माइनस का उन्नीस और वी देखिए यहाँ पर दिया गया है दो गुणे दस की घात कितना दिया गया है छः, और आर की अगर बात करें तो आर का मान दिया गया है पाँच गुणे दस की घात माइनस का ग्यारह। सबका मल्टीप्लाई कर लेंगे, उसका हाफ कर देंगे। देखिए भाई ये दो से दो आपका कैंसिल हो जाएगा, सोलह और पाँच का गुणा करेंगे अस्सी आएगा, दशमलव एक अंक पहले लगा तो एक अंक पहले लगा देंगे, गुणे दस की पावर माइनस उन्नीस माइनस ग्यारह माइनस का आपका तीस हो जाएगा, और दस की पावर प्लस छः है तो प्लस छः जोड़ देंगे तो ये आ जाएगा आठ दशमलव जीरो गुणे दस की पावर माइनस तीस से छः जाएगा, माइनस का चौबीस हो जाएगा। ये क्या निकालो है एम, एम किसके बराबर होता है, मात्रक किसके बराबर होता है, देखिए एम्पियर मीटर स्क्वायर, तो मात्रक लिख देंगे एम्पियर मीटर स्क्वायर। कुछ भी नहीं सोचना था, क्वेश्चन बहुत आसान था और उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग समझ भी गए होंगे। आज की क्लास का अगला क्वेश्चन देखते हैं, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन और इस क्लास का लास्ट क्वेश्चन होगा थोड़ा सा, क्योंकि क्लास ज़्यादा बड़ी ना होने पाए भाई, ठीक। तो चलिए देखते हैं आज के क्लास का अगला क्वेश्चन। बोला जा रहा है कि पॉइंट चार जीरो टेस्ला, टेस्ला किसका मात्रक होता है? चुंबकीय क्षेत्र। तो बोला गया पॉइंट चार जीरो टेस्ला के चुंबकीय क्षेत्र के अंतर्गत एक कण एक सेंटीमीटर व्यास के वृत्त में गति करता है, ठीक है। एक सेंटीमीटर व्यास के वृत्त में गति करता है तो त्रिज्या इसकी आधी हो जाएगी भाई। यह पथ 200 वोल्ट प्रति मीटर, वोल्ट प्रति मीटर मैंने पहले चैप्टर में बताया था कि पहले दूसरे चैप्टर में कि वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक होता है। तो इसमें बोला गया है कि 200 वोल्ट प्रति मीटर के वैद्युत क्षेत्र से सरल रेखीय हो जाता है। इस कण के आवेश और द्रव्यमान का अनुपात, अभी जो मैंने पहले क्वेश्चन बताया, द्रव्यमान क्या बोला गया है? बोला गया है कि पहले आवेश और बटे द्रव्यमान का अनुपात ज्ञात कीजिए। आवेश का मतलब ई जैसे इलेक्ट्रॉन होगा, देखिए इलेक्ट्रॉन दिया गया है क्या? नहीं, ये इलेक्ट्रॉन की बात नहीं कही है, कण की बात कही है, यानी आवेश कण का क्यों हो जाएगा बटे में एम, क्यों बटे एम का अनुपात निकालना है। तो यहाँ पर दिया क्या क्या गया है? यहाँ पर दिया गया है बी का मान कितना दिया गया है? पॉइंट चार जीरो टेस्ला दिया गया है, समझिएगा इसको ध्यान से। फिर ये 2017 में पूछा भी गया है, एक सेंटीमीटर व्यास है, अगर डायमीटर आपका एक सेंटीमीटर है तो त्रिज्या कितनी हो जाएगी? पॉइंट पाँच सेंटीमीटर हो जाएगी। तो त्रिज्या पॉइंट पाँच एक सेंटीमीटर बराबर दस की घात माइनस दो मीटर हो जाएगा, ठीक है ना। अब आगे देखें, यहाँ पर आगे ये बोला गया है कि यह पथ यानी वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता दी गई है 200 वोल्ट प्रति सेंटीमीटर, है ना, ओ सॉरी मीटर में दिया गया है, सेंटीमीटर में नहीं मीटर में। आगे बोला जा रहा है कि वैद्युत क्षेत्र में सरल रेखीय हो जाता है। इस कण के आवेश यानी कण के आवेश और इस कण के द्रव्यमान का रेशियो निकालिए भाई, ये बोला गया है। आप इस पॉइंट पाँच को ऐसे भी ले सकते हो, पाँच गुणे दस की घात माइनस का तीन, ये पॉइंट इधर ले जाओगे घात में एक माइनस हो जाएगा तो माइनस दो माइनस एक माइनस तीन। अब देखिए क्यू बटे एम का मान निकालना, ये कहाँ से आएगा आपको पता है कि वी नो दैट, हम जानते हैं, हम क्या जानते हैं, हम ये जानते हैं कि जो आर होता है वो एम वी बटे क्यू बी के बराबर होता है। इस सूत्र से अक्सर क्वेश्चन बनता है और काफ़ी विद्यार्थी कंफ्यूज भी होते हैं, ठीक। तो यहाँ पर देखिए आपको क्या निकालना है, क्यू क्यू इधर ले जाएंगे और बटे में एम ले आएंगे, एम ऊपर से नीचे आ जाएगा। अब ऊपर बचा वी और नीचे बचा बी और ये आर आ जाएगा नीचे। अब इसका तुम्हें रेशियो निकालना है क्यू बटे एम का, तो क्यू बटे एम का रेशियो निकालना है। देखिए वी, वी की अगर हम बात करें, यहाँ पर वी का मान दिया गया है, नहीं दिया गया भाई, वी का मान तो आपको यहाँ पर दिया ही नहीं गया है। अच्छा तो बी का मान दिया गया है, बी का मान आपको दिया गया है, आर का मान दिया गया है तो आर का मान दिया गया है। तो थोड़ा सा इसे आप और भी चेंज करोगे, क्या चेंज करोगे देखिए भाई, आप, आप जानते हो, क्या जानते हो, आप जानते हो कि F बराबर होता है क्यू वी बी, और F बराबर आपने पढ़ा होगा ये वाला सूत्र, E बराबर F अपान क्यू वाले सूत्र से ये भी पढ़ा होगा कि F बराबर E इंटू में क्यू भी होता है। यानी आप जानते हो कि कण पर लगने वाला जो बल होता है बराबर क्यू वी बी होता है, ठीक, अगर वो लंबवत प्रवेश कर रहा है, और ये जो है F बराबर ई क्यू होता है वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता वाले सूत्र से। तो मैं अगर देखूँ तो ये दोनों चीज़ें F के बराबर होती हैं, तो इसका मतलब ये दोनों चीज़ें आपस में बराबर होंगी। अगर हम Q से Q काट देंगे तो V बराबर आपका आ जाएगा वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता और बटे में B। अच्छा, यहाँ से ही V का मान निकाल सकते हैं क्योंकि यहाँ पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता की बात कही गई है और चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की बात कही गई, जो कि यहीं से मिलेगी हमें। तो हमने ऐसा किया, ठीक। अब ये देखिए V के, V का अगर मान निकालेंगे तो V का मान यहाँ से हमें मिल जाएगा E, E का मान आया है 200 और अच्छा B की बात करें तो B का मान है पॉइंट चार जीरो। इस पॉइंट को हटाएंगे तो ऊपर दो जीरो बढ़ेंगे क्योंकि नीचे दो संख्या है, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा और चार से बीस को काटेंगे, चार पंचे बीस, ये कितना आ जाएगा 500 मीटर प्रति सेकंड आ जाएगा भाई। अब ये v का मान यहाँ से आ गया, इस सूत्र से v का मान रख देंगे, कितना आया भाई 500 और बटे में b, b का मान तो आपको पता है भाई पॉइंट कितना है भाई, पॉइंट फोर जीरो रखो या पॉइंट फोर रख दो, कोई जरूरी नहीं है, ठीक है। अभी जीरो बड़ा पॉइंट हटाओगे जीरो फिर काटोगे कोई मतलब नहीं, पॉइंट चार रख दीजिए केवल बस। और त्रिज्या की अगर बात करें तो आर का मान है पाँच गुणे दस की घात माइनस का तीन। अच्छा ये पॉइंट हटेगा तो यहाँ एक जीरो आपका बढ़ जाएगा भाई, ये पाँच से ये पाँच कैंसिल हो जाएगा तो ये तीन जीरो एक हज़ार बच जाएगा, और चार को एक हज़ार से काटेंगे तो ये आपका आ जाएगा दो सौ पचास। अब क्यू बटे एम का मान आ गया दो सौ पचास और गुणे दस की पावर माइनस तीन ऊपर गया तो दस की पावर ये प्लस तीन हो गया। लेकिन वैल्यू तो हम एक अंक तक लिखते हैं ना, दशमलव के एक अंक तक, तो हम इसको लिख देंगे दो दशमलव पाँच गुणे दस की पावर, देखिए एक दो अंक इधर बढ़ाए हो तो तीन में दो जुड़ जाएगा, कितना हो जाएगा पाँच हो जाएगा। ये क्यू बटे एम मतलब कूलाम बटे किलोग्राम, तो कूलाम बटे में कितना हो जाएगा किलोग्राम, यही इसका मात्रक हो जाएगा। बताइए भाई क्वेश्चन आसान था कि नहीं था भाई? क्वेश्चन आसान था, यदि आप समझ पा रहे होंगे तो मेरी बातों को, तो ये आपको आसान लग रहे होंगे। पहले के क्लासों में मैंने सूत्रों को बताया है, उनको आप अच्छे तरीके से देख लीजिए, क्लासों को क्रम से कीजिए, तभी आपको कोई बात अच्छे तरीके से समझ में आ सकती है। वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट क्लास में आपको मिलेंगे आगे के क्वेश्चनों के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।